राधे राधे आप सभी को और Om Namah Shivay, Om Namah Shivay. तो दो दिन से प्रॉपर वीडियो नहीं आ रही है और आज जो मैं वीडियो बना रही हूँ, मैं वीडियो कहाँ से बना रही हूँ मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ। मंदिरों की नगरी यानी उज्जैन, और मेरे भोले बाबा का वास है उज्जैन में। तो महाकालेश्वर मंदिर के आसपास हम रुके हुए हैं। और तो आप लोगों को पता है सावन का महीना चल रहा है और सावन के महीने में मैं मंडे के फास्ट करती हूँ। तो मैंने उस दिन खीर का प्रसाद भी बांटा था और मेरा बहुत ही ज़्यादा मन हो रहा था कि सावन में मेरे भोले बाबा के दर्शन हो जाए। तो मैंने आज भोले बाबा के दर्शन किए और इतनी अच्छे दर्शन हुए हैं गाइस, और इतनी ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे, बहुत ज़्यादा भीड़ है, लेकिन बहुत ही अच्छे और बिल्कुल पास से दर्शन हुए हैं, बहुत अच्छे दर्शन हुए हैं, मैंने सोचा भी नहीं था। और यहाँ पे और भी बहुत सारे मंदिर है, तो मैं सारे मंदिर घूमना चाहती हूँ, बहुत अच्छा लग रहा है मुझे। और मेरी माता रानी का भी मंदिर है यहाँ पे, तो मैं आज उस मंदिर में भी गई हूँ। कल भी प्लान है, कल भी जाएंगे, बहुत सारे मंदिर हैं तो वहाँ पे भी मैं जाऊँगी। और गाइज मेरी एक सब्सक्राइबर थी, एक नहीं दो तीन सब्सक्राइबर थी, तो उनको Clay खाने से कुछ प्रॉब्लम हुई थी, तो वो मेरे को मैसेज डालते हैं कि दीदी आप प्लीज़ हमारे लिए प्रार्थना करना कि उनका ऑपरेशन था, उनकी बच्चादानी में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी। तो मैं बार-बार बोलती हूँ Clay खाने से आप लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम होगी, तो आप लोग Clay खाना सडनली बंद कर दो, बिल्कुल बंद कर दो। कोई खाए या ना खाए, आप इन लोगों को अपने दिमाग से निकाल दो। सच में बोल रही हूँ, मिट्टी अगर आपने थोड़ी सी भी खाई है ना, वो बाद में जाके आपको तंग करेगी और इतनी तंग करेगी। आप लोग देखो, नॉर्मल आदमी, नॉर्मल लेडीज़ें भी बीमार हो जाती हैं जो कि इस तरह की गंदगी अपने पेट में नहीं डालती। और आप लोग किसी को देख के खाना सीख रहे हो, है ना, तो गलत कर रहे हो। ये भगवान का दिया शरीर है, इसको कुछ गंदगी पेट में डाल के खराब मत करो। और ये जो जबान है ना, जिसे हम बोलते हैं, इसे अच्छा बोलने की कोशिश करो। हर चीज का हिसाब लिया जाएगा। और मैं बार-बार यही समझाती हूँ, किसी का बुरा मत करो, किसी की बुरी हैबिट मत लो और किसी के बारे में बुरा मत सोचो, अपना कर्म करो, कर्म ही पूजा है। और गाइज मैं बार-बार बोलती हूँ, मैं आप लोगों को अलर्ट करती हूँ, कर्म ही पूजा है, कर्म ही पूजा है। महाकाल बाबा के मंदिर में बहुत सारी लाइन थी, तो मैंने कितने भक्तों को देखा, मंदिर में, महाकालेश्वर मंदिर में रो रही थी लेडीज़ें, बहुत ज़्यादा रो रही थी। जब हम लाइन में लगे थे तो मैंने पूछा था, पता है लोगों को कितनी भयंकर भयंकर बीमारियाँ लगी हुई हैं? सब भगवान जी के दरबार में आके बोलते हैं, हमसे जो भी गलती हुई है लाइफ में हमें भगवान जी माफ़ कर देना, ये ठीक कर दो, वो ठीक कर दो। तड़पती हैं लेडीज़ें भगवान जी के सामने। लेकिन जब वो अपने कर्म खराब करती है ना, जब जोश में आके, तब वो भगवान जी को भूल जाते हैं। और जब उनको सजा मिलनी स्टार्ट हो जाती है ना, तब उनको भगवान जी ही याद आते हैं। तो मैं इसीलिए बार बार बोलती हूँ, भाई गलत चीज़ें दिमाग से निकाल दो और गलत चीज़ें पेट में डालना बंद कर दो, बिल्कुल बंद कर दो, सडनली बंद कर दो। देखो, अगर हम अपनी जबान से किसी को गलत बोलते हैं, गंदा गंदा बोलते हैं, आज हम उसको बोल के खुश हो जाते हैं कि मैंने इसके बारे में इतना गंद बोला, वाह मुझे सेटिस्फेक्शन मिला, मुझे सेटिस्फेक्शन मिला। लेकिन ये सेटिस्फेक्शन कभी-कभी मौत तक ले जाता है हमें। तो भाई नेगेटिव चीज़ें अपनी जबान से अच्छा बोलने की कोशिश करो कि हमारी जबान से जो शब्द निकले वो किसी के काम आए, वो किसी की दवाई बने, वो किसी के लिए दुआ बने। अगर जो हमें बार बार तंग करता है, बार बार तंग करता है ना, उसको भगवान के हवाले कर दो। और मैं तो ऐसे ही करते आ रही हूँ। और भोले बाबा ने बहुत अच्छे दर्शन दिए। गाइज आप लोग भी जो भी उज्जैन आना चाहते हो तो ज़रूर आना, एक बार ज़रूर आना, सारे मंदिर में घूम के जाना, बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मंडे को लास्ट सावन है और मंडे को रक्षाबंधन भी है। तो गाइज मेरी एक सब्सक्राइबर है, मैंने उनके लिए भगवान से बहुत सारी प्रार्थना की है कि उनका ऑपरेशन था वो जल्दी ठीक हो जाए। और मैं अपने जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनके लिए भगवान से प्रार्थना करती हूँ और भगवान से मैंने प्रार्थना की है कि हे पितामह, मेरे इस चैनल पे जितनी भी लड़कियाँ लेडीज़ मुझे देखती हैं, प्यार से मेरे लिए दो अच्छे शब्द जो बोलती हैं, उनका भी भला करना। और जो मिट्टी की जो हैबिट उन्होंने पकड़ ली है, जो छोड़ नहीं पा रही, मिट्टी की क्रेविंग से परेशान है, मिट्टी खाना सीख लिया, तो उनकी मिट्टी धीरे धीरे खाना छुड़वा देना, उनको आशीर्वाद देना, और जो उन्होंने गंदगी डाली हुई है उससे कोई भयंकर बीमारी ना हो। तो मैंने आप सब के लिए भी प्रार्थना की है भगवान जी से, जो लोग मेरे से जुड़े हुए हैं। और आप लोग अगर मेरे बारे में अच्छा सोचते हैं तो मैं भी आप लोगों के लिए अच्छा ही सोचती हूँ और भगवान जी से सब लोगों के लिए मैंने प्रार्थना की है जो मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं। और गाइज़ ये जो चैनल है, ये परमात्मा का दिया हुआ आशीर्वाद है। मैं इस चैनल के थ्रू बहुत सारी लेडीज़ और लड़कियों को बचाना चाहती हूँ, जो जो कि Clay की साइको बन चुकी है। Clay खाना सीख लिया है, Clay क्रंच करना सीख लिया, स्वेलो करना सीख लिया, या उसकी क्रेविंग से जो परेशान है, तो धीरे धीरे हमें उनको बचाना है। तो बस आप लोगों का साथ बना रहे। और गाइज मेरे पास एक मैसेज आया था, तो उन्होंने मेरे को मैसेज में लिखा, एक नहीं बहुत सारे मैसेज आते हैं नेगेटिव। तो एक लेडीज़ ने लिखा था कि आप बिल्कुल मुझे पागल लगती हो, अजीब अजीब सी हरकत करती है, मुझे पागल लगती हो, पता नहीं क्या क्या लिखते हैं। तो कोई बात नहीं, आपको मैं पागल दिखती हूँ, ठीक है, आज मैं आपको पागल दिखती हूँ, कल आपको आपके घर में से ही कोई पागल नजर आएगा, जिसको आप गलत बोलोगे तो वो सब आपके साथ होगा। हर चीज लौट के आती है, मेरा ये पुराना डायलॉग है, हर चीज लौट के आती है। आज आप लोग मुझे गाली दे रहे हैं, कल वो गाली आप लोगों के लगेगी। जिन जिनको मैं पागल दिखती हूँ ना, दिखती हूँ ना बहुत लोगों को मैं पागल, तो एक दिन वो सब पागल बनेंगे। उनकी जो ये मुंह से जो ये निकला हुआ है ना शब्द, वो उन्हीं के ऊपर भारी पड़ेगा, ठीक है। जिनको मेरे अंदर जो जो कमियां दिखती है वो सारी कमी उनके अंदर फिट हो जाएंगी। और देखना ये होगा और ये हंड्रेड परसेंट होगा। और मैं जिनके लिए वीडियो बनाती हूँ, जिनको मेरी वीडियो से फ़ायदा है, मैं जानती हूँ उनको, और वो लोग मेरी कीमत जानते हैं। तो जिनको मैं मूर्ख लगती हूँ, जिनको मैं पागल लगती हूँ, तो किसने बोला है कि तुम वीडियो देखो? क्यों देखते हो वीडियो? जब तुम लोगों को हम बेवकूफ़ लगते हैं तो वीडियो मत देखो। सबसे पहले तुम ही देखते हो वीडियो, तो नहीं देखनी चाहिए ना। क्यों अपना माइंड खराब करते हो वीडियो देख के? इस वीडियो से कितनी लड़कियों की जान बचती है वो मैं जानती हूँ, और जिनकी जान बचती है, जिनको फायदा होता है, वो, वो लोग जानते हैं। और जो साइको लोग हैं वो ही अच्छे काम में रोड़ा बनते हैं, ठीक है। तो जो रोड़ा बनते हैं उनको हम भगवान के अंडर डाल देते हैं। हम किसी को सजा देने वाले नहीं है, सजा देने वाला ऊपर वाला परमात्मा है, ठीक है। और ये जो कर्म है ना, ये कर्म, कर्म तुम्हें ले ना डूबे, बस इस चीज का ध्यान रखना। इसीलिए बोलती हूँ, बार बार बोलती हूँ। और जो मेरी छोटी बहनें हैं जिनकी एज कम है, उनको भी बोलती हूँ, बेटा बिल्कुल भी मत खाओ Clay, और Clay से दूरी बनाओ, और अच्छी संगत में रहा करो, अच्छी बातें सुना करो। अपने माउथ से किसी को गलत बातें मत बोलो, क्योंकि हर चीज़ का हिसाब दिया जाएगा। तो जो माँ, जो लेडीज़ गलत किसी के बारे में बोलती है तो उनके बच्चों के ऊपर भी गलत ही होता है। तो मैं चाहती हूँ मेरी वीडियो से बहुत लोगों की जान बच जाए। ठीक है गाइज़ तो अभी मैं उज्जैन में ही हूँ और आप लोग ज़रूर आना, भोले बाबा के दर्शन करना। और मैं बहुत ही किस्मत वाली हूँ कि सावन के महीने में मुझे भोले बाबा के दर्शन करने को मिले। बहुत ही अच्छा लगा मुझे, बहुत अच्छा लगा। मैं सोच भी नहीं सकती थी क्योंकि सावन के महीने में इतनी भीड़ होती है तो दर्शन करना बहुत ही मुश्किल होता है। और मुझे सडनली टिकट भी मिल गई और मैंने भोले बाबा के दर्शन कर लिए। ठीक है गाइज़ तो फिर मिलूँगी नई वीडियो के साथ। Om Namah Shivay. Bye bye.